Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक हैं। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ क्रिस्पी Bread roll recipe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। हम लेंगे यहाँ पे ब्रेड। हमने यहाँ पे वाइट ब्रेड यूज़ किया है। आपके पास अगर ब्राउन ब्रेड है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। और मैं ले रही हूँ यहाँ पे स्टफिंग के लिए हरा मटर। ये फ्रोज़न मटर है, आप फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। और लेंगे हम इसमें तड़का लगाने के लिए दो प्याज कटा हुआ मीडियम साइज़ और तेज़पत्ता लेंगे हम। और लेंगे हम धनिया फ्रेश कटा हुआ। और ले रहे हैं यहाँ पे हम अदरक, लहसुन और मिर्च यहाँ पे दरदरा पीस के। और इसका हम स्टफिंग बनाने के लिए पहले बॉयल्ड आलू को ले लेते हैं। ये हमने बॉईल किया हुआ आलू ले लिए हैं यहाँ पे। और हम चलते हैं कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देते हैं तेल डाल के। जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है, हम आलू को अच्छे से छील के मैश कर लेंगे। एक मैशर के सहायता से इस तरह से हम मैश कर लेंगे स्टफिंग को, बिल्कुल इस तरह से। और हमारा तेल भी गर्म हो चुका है तो चलते हम इसमें तड़का लगाते हैं। तड़का लगाएँगे हम आधी छोटी चम्मच राई, आधी छोटी चम्मच जीरा और तेज़पत्ता से हम तड़का लगाएँगे। और इसमें डालेंगे हम दो प्याज कटा हुआ। इसे भी हम अच्छे से ब्राउन होने तक भून लेंगे, कलर चेंज होने तक। उसके बाद हम इसमें डालेंगे ये मटर। मटर को भी हम सॉफ्ट होने तक पका लेंगे अच्छे से। और इसमें हम डाल देंगे अदरक, लहसुन और मिर्च का जो हमने दरदरा पीस के लिया है वो डाल देंगे इसमें हम। मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं इसमें। मटर को सॉफ्ट होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और इसमें डालेंगे हम आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। इसे भी हम अच्छे से पका लेंगे एक मिनट तक। एक मिनट पकाने के बाद हम इसमें मैश किया हुआ आलू को ऐड कर देंगे इसमें। उसके बाद हम डालेंगे इसमें हरा धनिया और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद हम एक अलग बर्तन में निकाल के इसे ठंडा कर लेंगे। तेज़पत्ता को हम निकाल देंगे इसमें से और इसे ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद हम इस तरह से रोल बना के तैयार कर लेंगे। आपको जितने भी ब्रेड रोल बनाना है आप उस हिसाब से इस स्टफिंग को रोल करके रख लीजिए। इससे जल्दी जल्दी बन जाता है। मैंने यहाँ पे रोल बना के तैयार कर लिया है। अब हम एक कटोरे में पानी लेंगे और ब्रेड को हम डिप करके निकाल लेंगे। इसे छोड़ना नहीं है, जस्ट डिप करके निकाल लेना है और इसका पानी निचोड़ लेना है बिल्कुल इस तरह से हाथों से दबा के।
बिल्कुल दोनों हाथों से दबा के इस तरह से हम पानी निचोड़ लेंगे। उसके बाद हम सेंटर में इस रोल को रख के ब्रेड्स का कवर कर देंगे, इसे अच्छे से कोट कर लेंगे और इसे हम रोल का शेप देंगे अच्छे से दबा दबा के और एक इसका एक्स्ट्रा पानी भी हम निकाल लेंगे और इसी तरह से हम सारे रोल तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सारे रोल तैयार कर लिए हैं। अब चलते हैं इसे हम फ्राई करने के लिए। तो फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पे तेल को चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। तेल हमारा गर्म हो रहा है, इसे अच्छा खासा गर्म होने दें। बिल्कुल इस तरह से हल्का धुआँ आना चाहिए। उसके बाद हम इसमें रोल को डाल के डीप फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल क्रिस्पी होने तक। एकदम से कलर चेंज होना चाहिए इसका और एकदम क्रिस्पी हो जाना चाहिए। ये बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है ये ब्रेड रोल। तो हम इसे बना लेंगे अच्छे से, पलट पलट के हम चारों तरफ से सेक लेंगे इसे। आप देख सकते हैं इसका कलर अच्छा सा होने लगा है इसका, बिल्कुल डार्क। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल क्रिस्पी बन के तैयार हो चुका है हमारा ये ब्रेड रोल। तो हम इसे अब निकाल लेंगे एक बर्तन में और हम इसी तरह से सारे ब्रेड रोल बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हमने ब्रेड रोल बना के तैयार कर लिया है सारे। अब इसे हम किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको जो चटनी पसंद है उस हिसाब से आप चटनी, सॉस या हरी चटनी या किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप एंजॉय कीजिए।